यदि आपने उन्नीस सौ तिरानवे में, यानी कि आज से लगभग 30 साल पहले एमआरएफ का एक शेयर लगभग 10-11 रुपए में खरीदा होता तो आज की डेट में एक लाख रुपए से ज्यादा की वैल्यू है। अब आप बोलोगे 30 साल पहले तो मैं था भी नहीं, 30 साल पहले इतने पैसे भी नहीं थे, Investment के बारे में पता भी नहीं था, कोई बात नहीं, 20 साल पहले खरीद लिया होता, 2001 में खरीद लिया होता आपने, तब भी कितने का था? लगभग 480 रुपए का था। आज की डेट में कितना है? 1 लाख रुपए का है। आपने उसके बाद भी खरीद लिया होता। कहने का मतलब यह है कि आप Stock Market में जब आते हो तो आपको बहुत सारी स्टडी करने को मिलेगी। ऐसा ही नहीं है केवल यहां से आपको Return नहीं मिलेंगे, आपको यहां से आपकी मेंटल एबिलिटी इतनी स्ट्रांग हो जाएगी, आप जितना ज्यादा इसमें पढ़ते जाओगे, इसमें सीखने को इतना कुछ है कि आपने जो स्कूलिंग की है, जो कॉलेज में आपने पढ़ाई की है, उसमें आपको इतना सीखने को नहीं मिला होगा जितना आप Stock Market से सीख लोगे। दिन ब दिन आप अपनी जो मेंटल एबिलिटी, अपनी जो है स्किल्स को इंप्रूव कर सकते हो। तो आप यदि आज भी निवेश करते हो, और एमआरएफ फॉर एग्जांपल है, बहुत सारे ऐसे स्टॉक हैं जो कि आज से 20 साल बाद, 10 साल बाद यदि आप बात करोगे तो आप पीछे मुड़कर देखोगे तो आपको नजर आएगा हजारों गुना Return वो दे चुके होंगे। आज की डेट में भी मार्केट में ऐसे बहुत से शेयर हैं, मेरे पोर्टफोलियो में भी ऐसे स्टॉक्स हैं और मैं भी उनको ऐड करता रहता हूं। तो यदि आप भी चाहते हो वो हिडन स्टॉक्स के बारे में पता करना, तो आप कम्युनिटी मेंबरशिप ज्वाइन करके उन स्टॉक्स के बारे में पता कर सकते हो। तो आज की वीडियो में हम जानेंगे ऐसे कुछ वेरियस कैटेगरी के म्यूचुअल फंड्स जो कि पिछले 6 महीने में, 1 साल में और 3 साल में बहुत शानदार परफॉर्मेंस दे चुके हैं। अब इसके अंदर वेरियस कैटेगरीज मैंने क्यों बोला, क्योंकि ये सेक्टोरल फंड भी होंगे, फ्लेक्सी कैप भी होंगे, स्मॉल कैप भी होगा, मिड कैप भी होगा, लार्ज कैप भी होगा, और सेक्टोरल में डिफरेंट सेक्टर्स भी होंगे। तो उनमें से जो क्राइटेरिया यहां पर आपको दिखेगा वो 6 महीने में हाईएस्ट परफॉर्मेंस किसने दी है। लेकिन जैसा कि मैं आपको हमेशा बताता हूं कि जब Mutual Fund में निवेश करते हैं हम, तो वो केवल और केवल लॉन्ग टर्म के लिए होता है। तो मैं परफॉर्मेंस को एनालाइज करूंगा on the basis of 3 years. 3 years तक का डेटा है, 6 महीने, 1 साल, 3 साल, ठीक है। तो देख लेते हैं कि कौन-कौन से फंड ने कैसा परफॉर्म किया है। लिस्ट लंबी है, लेकिन हमारा जो उद्देश्य है वो ये है कि हाँ ठीक है, अब सेक्टोरल Mutual Fund की बात जब आती है तो पहले मैं स्पेसिफाई करना चाहूंगा, यदि सेक्टर अच्छा चला, वैसे मैं पहले भी कई बार बता चुका हूं, तब आपका सेक्टोरल Mutual Fund भी अच्छा निवेश जो है परफॉर्मेंस देगा। लेकिन यदि सेक्टर में ही डाउन टर्न आ गया तो वो आपका Mutual Fund भी अच्छा परफॉर्मेंस नहीं दिखाएगा। इसीलिए आप सेक्टोरल Mutual Fund को अवॉइड करके डायरेक्ट स्टॉक्स में भी निवेश कर सकते हो। तो चलिए समझने की कोशिश करते हैं कि कौन कौन से Mutual Fund की performance on the basis of last 3 years अच्छी रही है, यानी कि टॉप पर उन्होंने परफॉर्म किया है। तो पहले यदि देखोगे ईटीएफ ग्लोबल, अब इसका नंबर 1 पर क्यों आ रहा है, जो इसमें आपको सीरियल दिख रहा है, ये दिख रहा है on the basis of last 6 month performance, तो उसको मैं कंसीडर नहीं करूंगा, लेकिन ये टेबल जो है, जो डेटा है, वो 6 मंथ को लेकर हाईलाइटेड किया गया है। 6 महीने के बेस पर ईटीएफ ग्लोबल ने 11.40% के Return बनाकर दिए हैं, एक साल में 9.85 और 3 साल में 6.58। तो 3 साल में पहुंचते पहुंचते भाई साहब के Return लगभग 6.5% के रह गए हैं। तो 6.5% के तो Return कुछ होते नहीं है, इससे ज़्यादा तो एफडी में आजकल मिल रहा है आपको सात, साढ़े सात, आठ परसेंट तक मिल जा रहा है। तो 6.5% लेकर क्या करोगे आप, इससे अच्छा निवेश ना करो, पैसा अपने पास रखो, एफडी में डाल दो। इस तरह के ईटीएफ्स वगैरह में पैसा डालने से कुछ आपको नहीं मिलने वाला है, ठीक है।
सेक्टोरल की यदि बात करें तो नंबर वन पर आ रहा है इसमें on the basis of six month performance, यहां पर आ रहा है सेक्टोरल में ऑटो सेक्टर। ऑटो सेक्टर में कौन कौन सी कंपनीज आती हैं कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है। तो छह महीने में दस दशमलव इक्यानवे परसेंट के रिटर्न है और एक साल में पच्चीस दशमलव बीस प्रतिशत के रिटर्न है, काफी अच्छे हैं। और तीन साल के अंदर तीस दशमलव चौरासी लगभग इकतीस परसेंट के रिटर्न है। ये बहुत शानदार रिटर्न है, यानी कि पिछले तीन साल में सेक्टर ऑटो ने अच्छा परफॉर्मेंस निकाल कर दी है। अब आता है तीसरा नंबर, वो आता है one of the favourite mutual fund of आजकल जो बना हुआ है वो है स्मॉल कैप कैटेगरी। अब स्मॉल कैप कैटेगरी के म्यूचुअल फंड की यदि बात करें, पिछले छह महीने में छह दशमलव छत्तीस प्रतिशत के रिटर्न निकाल कर दिए हैं। ये कैटेगरी की बात कर रहा हूं मैं, कोई एक एएमसी से एसोसिएटेड ये परफॉर्मेंस नहीं है किसी भी स्मॉल कैप फंड की, ठीक है। तो छह महीने में छह दशमलव छत्तीस, एक साल में तेईस दशमलव सोलह और जी तीन साल में उनतालीस दशमलव सत्तानवे। आप देख लीजिए पूरी लिस्ट में उनतालीस दशमलव सत्तानवे यानी कि टॉप पर है स्मॉल कैप फंड की परफॉर्मेंस पिछले तीन साल में भी। अब यहां पर एक बात कंसीडर करने वाली है, तीन साल पहले लगभग यदि बात करें कोविड का टाइम था, उस समय मार्केट बहुत ज़्यादा डाउन था, तो वहां से यदि परफॉर्मेंस यानी कि गिरे हुए टाइम से और आप टॉप पर कैलकुलेट करोगे तो परफॉर्मेंस हमेशा अच्छी आएगी। लेकिन केवल स्मॉल कैप की अच्छी क्यों दिखाई दे रही है, बाकी के फंड भी यही हैं, वो भी यहीं पर निवेश करते हैं, लेकिन डिपेंड करता है कौन सी कैटेगरी में small cap, large cap, mid cap में निवेश किया हुआ है। यही होता है कारण जो परफॉर्मेंस को ऊपर और नीचे ले आने का, ठीक है। अब चलते हैं अगला सेक्टोरल का है अगेन एफएमसीजी। एफएमसीजी कंपनीज आपको पता है, तो यहां पर पिछले छह महीने में 5.85% की परफॉर्मेंस दिए, यानी कि रिटर्न दिए हैं। और यदि बात करें एक साल की तो एफएमसीजी सेक्टोरल म्यूचुअल फंड ने चौबीस दशमलव इक्यानवे प्रतिशत के रिटर्न निकाल कर दिए हैं, तीन साल के अंदर पच्चीस दशमलव इक्यासी प्रतिशत के रिटर्न निकाल कर दिए हैं। अब एक बात और क्लियर करना चाहूंगा आपका, जो ये पच्चीस इक्यासी यानी कि किसी भी कैटेगरी का ले लो रिटर्न, या तीस परसेंट दिख रहा है, उनतालीस परसेंट दिख रहा है, तो ऐसा नहीं है कि लगा यानी इसने पहले साल में, दूसरे साल में, तीसरे साल में भी इतना दिया है। ये जो रिटर्न निकाल कर दिए हैं, हो सकता है पिछले दो साल में परफॉर्मेंस ना दी हो और बाद के एक साल में अच्छी खासी परफॉर्मेंस दी हो, तो ये एवरेज रिटर्न निकल कर आ गए हैं। यानी कि वहां आपने पैसा लगाया होता और आपने तीन साल बाद निकाला होता तो आपको इतना रिटर्न उस पर मिल गया होता है, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट सेक्टोरल डाइवर्सिफाइड, इसके अंदर थ्री पॉइंट फोर सिक्स परसेंट छह महीने में, एक साल के अंदर जो है यहां पर इक्कीस दशमलव सोलह और तीन साल के अंदर अट्ठाईस दशमलव छब्बीस परसेंट के रिटर्न जो है सेक्टोरल डाइवर्सिफाइड ने दिए हैं। मिड कैप म्यूचुअल फंड ने पिछले छह महीने के अंदर 3.44 यानी कि तीन दशमलव चौवालीस प्रतिशत के रिटर्न दिए, जो कि बहुत नेग्लिजिबल है और छह महीने की परफॉर्मेंस को हम एनालाइज भी नहीं करते हैं, उससे कुछ हम डिसाइड भी नहीं कर सकते हैं। इसके बाद यदि बात करें एक साल की, तो एक साल के अंदर मिड कैप ने बीस दशमलव साठ प्रतिशत के रिटर्न दिए, अच्छे हैं। तीन साल के अंदर तीस दशमलव पैंसठ, ये भी अच्छी खासी परफॉर्मेंस है। इसके बाद सेक्टोरल अदर सेक्टर 3.34 छह महीने में, पंद्रह दशमलव सत्तानवे एक साल में, इक्कीस दशमलव पिचानवे तीन साल के अंदर दिए हैं। इसके बाद देखते हैं डिविडेंड यील्ड फंड 2.98 छह महीने में, 16.55 जो है एक साल के अंदर, और जी छब्बीस दशमलव तीस परसेंट जो है तीन साल के अंदर रिटर्न निकाल कर दिए हैं।
आगे फॉरेन इक्विटी की यदि बात करें 2.567 जो है छह महीने में माइनस एट परसेंट के पिछले एक साल के अंदर और पंद्रह दशमलव तिहत्तर परसेंट तीन साल के अंदर रिटर्न निकाल कर दिए हैं। मल्टी कैप फंड की यदि बात करें तीन साल के अंदर अट्ठाईस दशमलव बाईस प्रतिशत के रिटर्न निकाल कर दिए हैं। कॉन्ट्रा फंड की यदि बात करें 2.41 छह महीने में, इक्कीस दशमलव जीरो पांच एक साल में और जी तीस दशमलव जीरो तीन तीन साल के अंदर, तो इसने भी अच्छे जो रिटर्न निकाल कर दिए। कॉन्ट्रा फंड को आप अंडर वैल्यूड नहीं कर सकते, लेकिन जब हम जाएंगे लॉन्ग टर्म में तो मैं आपके साथ पहले भी साझा कर चुका हूं, वहां पर जो कैटेगरी है वो ऑलरेडी उसी को सोच समझकर आप निवेश कीजिए। अब चलते हैं वैल्यू फंड। अब वैल्यू फंड वो फंड होते हैं जो कि अंडर वैल्यूड लगते हैं परफॉर्मेंस यानी कि फंड मैनेजर को। अभी उनकी वैल्यू कम है लेकिन वो जो है ज्यादा डिजर्व करते हैं, पोटेंशियल उनके अंदर ज्यादा है ऐसा लगता है फंड मैनेजर को। अब वो बेस्ड होता है बहुत सारे टेक्निकल्स पर, बहुत ज्यादा बहुत सारे रेशियोज पर। तो यहां पर वैल्यू फंड ने 2.29 छह महीने में, 19.68 एक साल में और जी सत्ताईस दशमलव पैंसठ जो है तीन साल में जो परसेंट के रिटर्न निकाल कर दिए हैं। सेक्टोरल में फार्मा जो मेडिसिनल आपको कंपनीज होती है, फार्मा सेक्टरल जो होता है 2.11 के दिए छह महीने में और जी ग्यारह दशमलव चौबीस जो है छह महीने में और पंद्रह दशमलव सत्ताईस जो है तीन साल में निकाल कर दिए। कोई खास रिटर्न नहीं है, इसलिए सेक्टर के साथ जाना जो है कई बार अच्छा नहीं रहता। अब सेक्टोरल जो है फार्मा की बात करें तो कोविड के समय तो ये बहुत ज्यादा हाईएस्ट था, लेकिन उसके बाद गिरावट भी आपको देखने को मिली होगी, इसी कारण से इसके जो है जो है रिटर्न जो है कम दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। और इसके बाद लार्ज एंड मिड कैप की बात करें 1.65 परसेंट, सेवनटीन पॉइंट नाइन नाइन, twenty five point eight zero percent, लगभग 26 परसेंट की जो यहाँ पर दिखाई दे रही है तीन साल की, ये भी अच्छी परफॉर्मेंस है। और फ्लेक्सी कैप फंड लास्ट में है 1.576 मंथ में 16.24 परसेंट एक साल के अंदर और जी यहाँ पर 23.36 परसेंट जो है वो तीन साल की परफॉर्मेंस है। तो इससे आपको क्या आइडिया लगा इस टेबल से कि कौन से फंड छह महीना छोड़ दीजिए, एक साल छोड़ दीजिए, तीन साल को कंसिडर कर सकते हो। वैसे मैं तीन साल को भी नहीं करता हूं, एटलीस्ट पांच साल की परफॉर्मेंस कंसीडर करता हूं, उसके बाद आठ साल, उसके बाद दस साल जिसकी फंड की अवेलेबल है उसकी देख लीजिए जितना मैक्सिमम टाइम के लिए अवेलेबल है, और उसको बीच बीच में तीन साल के गैप से आपको एवरेज करके निकालने की कोशिश कीजिए। कौन सा फंड जो है वो एवरेज यानी कि रेगुलर लेस वॉलेटिलिटी के साथ जो है आपको परफॉर्मेंस निकाल कर दे रहा है। अब बुरे समय से अच्छे समय में आते आते तो हर किसी की परफॉर्मेंस अच्छी हो जाएगी, लेकिन वॉलेटिलिटी कम हो और एक एवरेज कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस यदि निकल कर आए, जैसे कि बहुत सारे म्यूचुअल फंड ऐसे हैं, बहुत सारे स्टॉक्स भी मार्केट में ऐसे हैं, तब उसमें निवेश करने का आनंद आता है, उसी से आपको बहुत शानदार रिटर्न भी देखने को मिलते हैं। तो इस लिस्ट की यदि बात करें तो तीन साल के अंदर जो टॉप आते हैं तीन साल की परफॉर्मेंस के बेस पर, नंबर वन पर स्मॉल कैप आता है, नंबर टू पर आता है सेक्टोरल का ऑटो सेक्टर का जो फंड है वो आता है, और नंबर तीन पर आता है मिड कैप म्यूचुअल फंड। ये तीनों टॉप पर हैं on the basis of last three years performance, ठीक है। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, उम्मीद करता हूं इससे भी आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। यदि ऐसा है तो बाकी लोगों के साथ भी साझा कीजिए। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।